Hello students, welcome to GuruPhy. इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Meter Bridge. सो एक डिवाइस है ये जो अननोन रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए यूज करते हैं और किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है? व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल। अब जितने भी डिवाइसेज है हमारे सिलेबस में वो board पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अप्रोक्सीमेटली 15 टू 20 मार्क्स जो होते हैं आउट ऑफ 70 मार्क्स वो इन डिवाइसेज पर ही बेस्ड होते हैं। सो इन डिवाइसेज को आप लोग जरा अच्छे से पढ़ेंगे, स्पेशल फोकस रखेंगे इन डिवाइसेज के ऊपर। ओके, सो एक डिवाइस है ये जो किसके लिए यूज करते हैं हम? अननोन रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए। It is a device use to measure an unknown resistor. और किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है ये? ऑन व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल। अब ये व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल क्या है? इसमें चार रेजिस्टेंस होते हैं, दो रेजिस्टेंस बनाते हैं रेशो आर्म और दो रेजिस्टेंस बनाते हैं कॉन्जुगेट आर्म्स। और जो इन रेजिस्टेंसेस का रेशो होता है वो इक्वल होता है under balance condition. Balance condition क्या है? जब गैल्वेनोमीटर में कोई करंट फ्लो ना करे। सो इसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर्स में। अब बात करते हैं Meter Bridge की। इसमें तीन कॉपर स्ट्रिप होती है। सो इसका डायग्राम जरा आप लोग प्रैक्टिस करने ना, वैसे तो बहुत आसान है। ये कॉपर स्ट्रिप है एल शेप की, एक कॉपर स्ट्रिप है यहाँ पर ये, और एक कॉपर स्ट्रिप है ये, ये भी एल शेप की। अब इसमें चार टर्मिनल होता है, एक टर्मिनल तो ये ले लिया हमने ई, ये और ये एक ही बात है क्योंकि कंडक्टिंग मटेरियल है, कॉपर का है ये। एक टर्मिनल ये ले लिया बी, एक टर्मिनल ले लिया ये सी। सो ए बी सी तीन टर्मिनल है, एक चौथा टर्मिनल और होता है, जैसे व्हीटस्टोन ब्रिज में आप लोगों ने देख लिया, अब वो टर्मिनल भी देख रहे हैं कहां पर होता है। सो इस Meter Bridge में एक, एक मीटर लेंथ का वायर होता है between the terminals A and C. A और सी टर्मिनल के बीच में एक 100 सेंटीमीटर या 1 मीटर लेंथ का वायर लेते हैं, इसलिए इसका नाम है Meter Bridge. सो ये जो लेंथ है इस ए सी जो वायर लिया हमने इसकी, वो कितनी है? 100 सेंटीमीटर। अब ए और बी के बीच में हम कनेक्ट करते हैं अननोन रेजिस्टेंस। सो इस ब्रांच को बोलते हैं रेजिस्टेंस आर्म। सो ए और बी के बीच में हम कनेक्ट कर देते हैं, ये टर्मिनल बोलो या ये या ये। सो यहां पर है अननोन रेजिस्टेंस आर। बी और सी के बीच में हम एक स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं फ्रॉम रेजिस्टेंस बॉक्स, जिसकी वैल्यू हमें पता है या नॉन रेजिस्टेंस ही बोल सकते हैं। सपोज ये है एस, ये क्या है? नॉन रेजिस्टेंस या फिर स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू हमें पता है। ओके, अब बी से एक गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करते हैं हम, जो कनेक्ट होता है एक जोकी जे से। सो इससे हम एक गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर देते हैं और जो कनेक्ट है एक जोकी जे से, जो इस एसी वायर के अलोंग मूव कर सकती है। और इस जोकी जे को जैसे ही हम एसी वायर के अलोंग मूव कराएँगे सो एक पॉइंट ऐसा मिलेगा जहाँ पर गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आता, उस पॉइंट को बोल देते हैं हम डी पॉइंट। सो जैसे व्हीटस्टोन ब्रिज में चार टर्मिनल होते हैं, सो एक टर्मिनल ये हो गया डी, बी और डी के बीच में है गैल्वेनोमीटर। अब ये कंडीशन तब होगी जब हम इसको बैटरी से कनेक्ट करेंगे, रेजिस्टेंस आर एस और इस एसी वायर में करंट फ्लो करेगी, बट गैल्वेनोमीटर में कोई करंट फ्लो नहीं करेगी। सो इस ए और सी टर्मिनल के बीच में हमने एक बैटरी कनेक्ट कर दी या एक सेल कनेक्ट कर दिया इस तरह से, ये सेल सपोज ई वोल्ट का। ओके, सो बैलेंस कंडीशन के अंडर इस गैल्वेनोमीटर में कोई करंट फ्लो नहीं करेगी। सो ये व्हीटस्टोन ब्रिज ही है, एक रेजिस्टेंस ये है, एक ये, एक रेजिस्टेंस ए और डी के बीच में हो गया, एक रेजिस्टेंस डी और सी के बीच में हो गया। सो अंडर बैलेंस कंडीशन जब गैल्वेनोमीटर में कोई करंट फ्लो नहीं कर रही, so this upon this will be resistance of A D upon resistance of D C, यही हमने पढ़ा है। So when there is no current in the galvanometer, और ये कंडीशन कौन सी है, balance condition of Wheatstone bridge, then R upon S equal to किसका रेजिस्टेंस, ए डी आर्म का, resistance of A D upon resistance किसका, डी सी आर्म का। ये सपोज जो ये डी पॉइंट है ये हमें मिला है कुछ एल लेंथ पे, ये लेंथ ले ली हमने एल, ए से डी, सो डी से सी कितनी हो जाएगी, hundred minus L length. Okay, suppose जो वायर है ए सी उसकी रेजिस्टिविटी है रो, और ए सी जो वायर है वो कैसा है, यूनिफॉर्म, मतलब इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या है हर जगह same. So cross sectional area of uniform wire A C is suppose कितना है A. So R upon S, A D wire का जो रेजिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा रो, इसकी लेंथ एल और cross sectional area A upon D C wire का रेजिस्टेंस रो, इसकी लेंथ हंड्रेड माइनस एल upon cross sectional area, rho से रो कैंसिल, ए से A cancel, so R upon S आ जाता है L upon hundred minus L. So जो अननोन रेजिस्टेंस है वो आ जाता है लेंथ की टर्म्स में, जो बैलेंस कंडीशन मिली हमें एल लेंथ पर, और जो ये स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस है, सो आर आ जाएगा S L upon hundred minus L. So इस तरह से हम कैलकुलेट कर लेते हैं अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू। अब इसमें वन मार्क में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ये स्ट्रिप है ये किस मटेरियल की है, कॉपर स्ट्रिप। सो ये थिक कॉपर स्ट्रिप क्यों यूज करते हैं हम, सो ये लिख लेते हैं हम नोट करके कुछ पॉइंट्स। नोट, पहला पॉइंट, जो स्ट्रिप है वो कैसी है, thick. The copper strips used in meter bridge are taken as thick. अब ये थिक क्यों ली है वो समझ लेते हैं। अगर ये थिक नहीं होगी सो इनका कुछ रेजिस्टेंस होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करता है, एरिया पर। अगर एरिया कम होगा मतलब इनकी जो थिकनेस है वो कम होगी, सो जो रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस होता है rho L by A, so cross sectional area कम, मतलब अगर ये थिन होगी सो इन कॉपर स्ट्रिप का रेजिस्टेंस होगा, तो सर्किट में वो रेजिस्टेंस भी हमें इंक्लूड करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं ए और बी आर्म के बीच में लेता हूँ रेजिस्टेंस, सो ये आर भी आएगा और इस कॉपर स्ट्रिप का भी रेजिस्टेंस आएगा। सो इस रेजिस्टेंस को हमने कैलकुलेशन में तो यूज किया नहीं, उसको हमने कर दिया नेग्लेक्ट। लेकिन अगर वो रेजिस्टेंस होगा ज्यादा तो हम नेग्लेक्ट कैसे कर सकते हैं, नहीं कर सकते। सो हम इस स्ट्रिप का रेजिस्टेंस ले लेते हैं कम, और वो कम कैसे लेते हैं, इसकी थिकनेस को ज्यादा करके, ठीक है, क्योंकि रेजिस्टेंस कितना होता है, rho L upon E, so thickness ज्यादा होगी तो रेजिस्टेंस कम, इसलिए हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। Since R is proportional to one upon A, so their resistance can be neglected in the calculation. Okay, second point लिख लेते हैं। जब हम मेजर करते हैं ये बैलेंस पॉइंट कितनी डिस्टेंस पर है, उसके लिए हम जो जोकी है उसको स्लाइड करते जाएँगे। ओके, सो जो स्लाइड कर रहे हैं हम उसको हम ज़्यादा हार्ड प्रेस करके स्लाइड नहीं करेंगे। अगर हम ज़्यादा हार्ड करके प्रेस करेंगे सो जो ये वायर है एसी, इसके साथ रबिंग कर रहे हैं हम, सो इसकी जो थिकनेस है या इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो कहीं पर कम हो जाएगा रबिंग की वजह से और कहीं पर हो जाएगा ज़्यादा। So area of cross section हमने यहाँ से जैसे कैंसिल आउट किया, फिर ये कैंसिल आउट नहीं कर सकते, फिर ये जो फॉर्मूला हमने ड्राइव किया ये यूज नहीं कर सकते। सो जो हम इस पर जो कि जे को मूव कर रहे हैं उसको हम स्मूथली मूव करते हैं बहुत धीरे से, ठीक है जी, जिससे इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो चेंज ना हो। सो ये भी नोट करके लिख लेते हैं, during sliding the jockey J on the wire AC, we don't press it hard. Otherwise क्या होगा? Otherwise due to rubbing the wire becomes non uniform. ठीक है जी। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट, जो हम रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं ये एक्सपेरिमेंट करके Meter Bridge का, सो उसमें कुछ एरर हो सकती है, परसेंटेज एरर। उस परसेंटेज एरर को हम कम कर सकते हैं अगर जो बैलेंस पॉइंट है वो बीच में मिले हमें, near the middle point. So ये भी लिख लेते हैं, the percentage error in the measurement of R can be minimized if balance point is taken near to the middle point. अब ये हमारे हाथ में तो है नहीं कि हम बीच में ले लेंगे बैलेंस पॉइंट को, लेकिन हम ये तो कर सकते हैं एस को अगर मैं डिफरेंट लेता रहूँगा तो एक कंडीशन या एक रेजिस्टेंस ऐसा आएगा जिसके लिए मिडिल पॉइंट के आसपास होगा और वो रेजिस्टेंस लगभग किसके बराबर होगा, आर के। सो अगर इसके कंपेरेबल ले लेते हैं हम इस रेजिस्टेंस को, सो जो बैलेंस पॉइंट होगा वो मिडिल पॉइंट के आसपास होगा। सो इस तरह से हम एस को सूटेबल लेके बैलेंस पॉइंट को मिडिल पॉइंट में ला सकते हैं by taking suitable S. Now fourth point, अगर गैल्वेनोमीटर और सेल को इंटरचेंज कर देते हैं, सो जो ये बैलेंस पॉइंट मिला है हमें डी, जिसके लिए गैल्वेनोमीटर में करंट कितनी है, जीरो, इस बैलेंस पॉइंट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। गैल्वेनोमीटर और बैटरी को इंटरचेंज करने से बैलेंस पॉइंट वही रहता जहाँ पहले था। अगर पहले 30 सेंटीमीटर पे मिल रहा है, गैल्वेनोमीटर को यहाँ लगा देता हूँ और बैटरी को वहाँ लगा देता हूँ, तो भी बैलेंस पॉइंट यहीं मिलेगा। Okay, so if galvanometer and cell are interchanged, then the balance point remains unchanged. Last point लिख लेते हैं। लास्ट पॉइंट ये है, अगर आर को इधर ले जाऊं और एस को इधर ले जाऊं तो बैलेंस पॉइंट इधर से एल पे मिल रहा था, फिर मिलेगा सी से एल लेंथ पे, क्योंकि अगर इनको इंटरचेंज करें तो ये भी उधर हो जाएगी डिस्टेंस, एल इधर हो जाएगी और 100 माइनस एल इधर। सो फिर ए से एल डिस्टेंस की बजाय बैलेंस पॉइंट कहां से मिलेगा, सी से एल डिस्टेंस पर। So if R and S interchange then balance point will be at the same distance L but from the other end C of the wire AC. So इन सभी पॉइंट को आप ध्यान से देख लेना, इन पे 1 मार्क के क्वेश्चन भी बन जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस या फिर MCQ जैसे अभी ऐड हो गए हमारे सिलेबस में। अब नेक्स्ट लेक्चर में इसी पे बेस्ड हम न्यूमेरिकल एग्जांपल लेंगे, NCERT का एग्जांपल नंबर 3.9।